Stomach pain या एब्डोमिनल पेन पेल्विक एरिया और चेस्ट रीजन के बीच में होता है। कुछ लोगों को ये क्रैम्प्स की तरह होता है, जिसे हम मरोड़ भी कहते हैं। किसी किसी को बहुत शार्प पेन होता है, मतलब कंटिन्यूस पेन होता है, और कोई कोई इसे डल पेन की तरह एक्सपीरियंस करता है, मतलब कभी पेन आया और कभी नहीं आया। So hello my happy souls, welcome to this video. मेरा नाम Priti Khanna है और मैं एक Sujok थेरेपिस्ट और हीलर हूँ। तो मेरा इंट्रोडक्शन देख के आप समझ ही गए होंगे कि आज हम स्टमक पेन के बारे में बात करने वाले हैं। स्टमक पेन अगर कोई सीरियस प्रॉब्लम की वजह से नहीं है तो यूजुअली कुछ दिनों में अपने आप ही चला जाता है। और इसके यूजुअल कारण, एक बेसिक कारणों में से कुछ कारण होते हैं, जैसे इरिटेबल बॉवल मूवमेंट जिसे हम ibs कहते हैं, constipation, कोई foodallergy, lactoseintolerance, foodpoisoning या स्टमक में किसी वायरस के एंटर हो जाने की वजह से होता है। चलिए रीजंस और टाइप्स के बारे में तो बात हो गई, अब सॉल्यूशन क्या है? टैबलेट्स? नहीं, आप Sujok Therapy से ही डे टू डे का स्टमक पेन जो बेसिक रीजंस की वजह से होता है वो तो आप ऐसे ही ठीक कर सकते हैं, टैबलेट्स लेने की कोई ज़रूरत नहीं है। दोस्तों, कुछ लोग बहुत परेशान होते हैं स्टमक पेन से क्योंकि ये उनको बार बार रीअकर करता है। तो ट्रीटमेंट के साथ साथ कुछ आपको ऐसा भी पता होना चाहिए कि ये स्टमक पेन आपको वापस ही ना आए, इवन Sujok Therapy की भी आपको ज़रूरत ना पड़े। तो इसके लिए क्या करना होगा, वीडियो को एंड तक देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा, क्योंकि ट्रीटमेंट के बाद मैं कुछ ऐसी टिप्स आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आपको स्टमक पेन फेस ही नहीं करना पड़ेगा। तो चलिए आइए ट्रीटमेंट की तरफ चलते हैं। ट्रीटमेंट के लिए सबसे पहले आपको एक ब्लू स्केच पेन चाहिए। ये परमानेंट मार्कर नहीं है, रेगुलर ब्लू स्केच पेन है। आपको करना क्या है, अपने किसी भी हाथ की लिटिल फिंगर, लिटिल फिंगर लेनी है राइट या लेफ्ट हैंड की, उसका मिडल जॉइंट, इस मिडल जॉइंट पे फोकस करेंगे और इस ब्लू स्केच पेन से यहाँ पर एक रिंग बनाएंगे। मैं आपको बना के दिखाती हूँ। इस तरीके से आपने अपने हाथ के लिटिल फिंगर के मिडल जॉइंट पर एक ब्लू रिंग आगे से पीछे तक बनानी है। देखिए इस तरीके से। इस रिंग को बनाते ही आपको पेट दर्द में इंस्टेंटली आराम मिलने लगेगा। पर इस कलर को आपको अपने हाथ पर सिर्फ दो घंटे के लिए रखना है और दो घंटे बाद इस कलर को आपको वॉश कर देना है। दोनों हाथों में आपके हाथ का अपर फैलेज, जिसे पोरुआ कहते हैं, उसको हम हाफ में डिवाइड करेंगे इस तरीके से। ये हाफ में डिवीजन करेंगे उसका, ऐसे और ऐसे। नीचे के इस सारे एरिया में हमें मसाज करके चेक करना है कि कहाँ सबसे ज़्यादा पेनफुल पॉइंट है। जिस भी फिंगर में सबसे ज़्यादा पेनफुल पॉइंट आएगा वहाँ पर हम एक मेथी की स्ट्रिप लगाएंगे।
ये मैंने अपने फिंगर के अपर पार्ट को हाफ में डिवाइड करा है। अब इस एरिया को प्रेस करके देखना है कि कहाँ सबसे ज़्यादा पेनफुल पॉइंट है। अगर इस फिंगर में पेनफुल पॉइंट नहीं मिल रहा है तो आप सेकंड, थर्ड और फोर्थ चारों फिंगर्स में चेक कर सकते हैं। अच्छी तरीके से मसाज करने के बाद यहाँ पर अब हम सीड फिक्स करेंगे। ये मैंने पेपर टेप पर कुछ मेथी के दाने फिक्स करे हैं। अब इसे मैं अपने स्टिमुलेटेड पॉइंट पर या मोस्ट पेनफुल पॉइंट पर फिक्स करूँगी। इस तरीके से मुझे अपनी फिंगर पर इस मेथी स्ट्रिप को फिक्स करना है और टाइम टू टाइम इसे प्रेस करना है। टेप को गीला नहीं करना है और मिनिमम सिक्स आवर्स और मैक्सिमम ट्वेल्व आवर्स इस टेप को अपने हाथ पर रखना है। जितनी देर ये टेप आपके हाथ में रहे, कोशिश करिए हर दस पंद्रह मिनट के बाद आप इसे प्रेस करते रहिए। प्रेस करते करते ही आपको अपने पेट दर्द में आराम मिलने लगेगा। ये ट्रीटमेंट बहुत ही इफेक्टिव है और मैं अपने एक्सपीरियंस के साथ आपको ये कह रही हूँ, ये करते करते ही पेशेंट्स को आराम आने लगता है और टैबलेट्स की ज़रूरत ही नहीं पड़ती। बच्चों पे तो ये ट्रीटमेंट बहुत ही कारगर है। इस तरीके की मेथी स्ट्रिप आप टू थ्री फिंगर्स में दोनों हाथों में लगा सकते हैं। अब जो यूज़फुल टिप्स के बारे में मैंने आपसे शुरू में बात करी थी उसको डिस्कस कर लेते हैं। बहुत ज़रूरी है हैंड हाइजीन मेंटेन करना। हाथों को अच्छी तरीके से साबुन से धोकर ही आप हाथों से खाना खाइए। साफ सुथरे बर्तनों का इस्तेमाल करिए और कुकिंग के टाइम पर भी कोशिश करिए कि पूरी हाइजीन आप मेंटेन करें। साथ के साथ पूरी कोशिश करिए कि बाहर का खाना जितना हो सके अवॉइड करें और अपने घर में ही बना हुआ खाना खाएं। अगर इन टिप्स को आपने फॉलो करा तो जल्दी जल्दी इन्फेक्शंस जो आपकी बॉडी में एंटर होते हैं ना, वो नहीं होंगे और आपको पेट दर्द का सामना नहीं करना पड़ेगा। तो वीडियो कैसा लगा, वीडियो को लाइक करिए और इस इन्फॉर्मेशन को और लोगों के साथ भी शेयर करिए जिससे कि वो भी इस ट्रीटमेंट को अपना सके और बिना टैबलेट्स के ठीक हो सके। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं at Sujok underscore therapist underscore Preeti. और अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि इसी तरीके का यूजफुल कंटेंट मैं इस चैनल पर लेकर आती रहती हूँ। तो मैं जल्दी मिलती हूँ एक नए वीडियो में।